हेलो गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जो शिक्षा न्यूज़ आपके लिए जानकारी लेके आए वो लेके आए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेके आए एसएससी की तरफ से जो नोटिस, एसएससी ने जो 1 जून 2020 को जो एक नोटिस जारी किया था अपने एग्ज़ाम को लेके, जैसे बात करते हैं SSC ten plus two, junior engineer JE, stenographer stenographer और CGL tier two and SSC selection post eighth exam date को लेके जो है एसएससी ने जो है एक नोटिस निकाल के जो है बिल्कुल साफ कर दिया। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे जो है मैंने आपको एसएससी, सी सीजीएल और टेन प्लस टू की जो है जानकारी बता दी थी। मैं इस वीडियो के माध्यम से जो है आपको इन जो चार पांच एग्ज़ाम जो एसएससी कराएगा उसका जो है मैं आपको बिल्कुल शेड्यूल तरीके से जो है एग्ज़ाम नोटिस की जानकारी दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि आपको जो है ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ देखने को मिलती है हमारे चैनल पे। ठीक है फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं फिर। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स एसएससी एसएससी के एग्ज़ाम के नोटिस के बारे में। सबसे पहले बात करें कि अगर आपको अगर आपको अपने फ़ोन में या आपको अपने पीसी में अगर आपको ये जानकारी देखनी है तो आपको सबसे पहले जो है दो चीज़ें करनी है, दो माध्यम से आप देख सकते हैं। एक तो आप ऑफिशियली साइट्स में देख देख सकते हैं एसएससी की, वो मैं आपको बता देता हूँ। और दूसरा है आपको क्रोम ब्राउज़र जो है ओपन कर लेना है। वहाँ पे जो है आपको ये वेबसाइट दिख रही होगी W W W dot सरकारी रिजल्ट्स डॉट कॉम, आपको खोल लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं सरकारी रिजल्ट्स का बता बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको ऑफिशियली साइट्स का भी बता दूंगा। आपको वैसे ही आपको यहाँ पे सारी जानकारी मिल जाएगी, आपको ऑफिशियली देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं आपको नोटिस दिखा दूंगा। आपको जैसे ही आप यहाँ ये वाली वेबसाइट खोल दोगे तो आपको ऐसा इंटरफेस होगा। उसके बाद जो है आपको एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आ जाना है। जैसे ही आप एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आ जाओगे तो आपको यहाँ पे सारे एग्ज़ाम देखने को मिल जाएंगे, जैसे ten plus two, junior engineer, stenographer, CGL and SSC selection post eighth exam date के बारे में आपको पता चल जाएगा। फ्रेंड्स, ये चार पांच एग्ज़ाम जो है मैं आपको एक वीडियो बना के जो है मैं इसमें जो है आपको क्लियर तौर पे बता देता हूँ। सब और सबसे पहले चलते हैं इनके ऑफिशियली नोटिस, जो एसएससी ने जो है ऑफिशियली नोटिस निकाला है वो क्या निकाला है, सबसे पहले उसी नोटिस पे चलते हैं, आपका ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए। ये आपको ऑफिशियली नोटिस है, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं।
एसएससी की वेबसाइट से आप नोटिस डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये जो नोटिस जारी हुआ है ये एक तारीख को नोटिस जारी हुआ है। सबसे पहले जो एग्ज़ाम जो इन्होंने ये देख लिया, आपको एक तारीख को जो है ये नोटिस जारी किया है, इन्होंने डेट भी मेंशन कर रखी है। सबसे पहले बात करते हैं एग्जामिनेशन। फर्स्ट एग्ज़ाम जो है टेन प्लस टू जिसे कहते हैं सी एच एस एल का जो है combined higher secondary ten plus two level examination two thousand nineteen tier one for left of over candidate, यानी कुछ बच्चों का तो हो गया था, जिन बच्चों का नहीं हुआ था एग्ज़ाम उनके रिगार्डिंग जो है SSC टेन प्लस टू ने एग्ज़ाम की घोषणा कर दिया। अब जो एग्ज़ाम जो रहेगा सत्रह आठ, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे भी, आ, मैं नीचे कर लेता हूँ, हाँ सत्रह आठ, सत्रह आठ दो हज़ार बीस से इक्कीस आठ दो हज़ार बीस तक। फिर उसके बाद जो रहेगा चौबीस आठ दो हज़ार बीस से सत्ताईस आठ दो हज़ार बीस तक रहेगा। तो ये एक हफ्ता, एक एक, एक हफ्ता आठ दिन जो है आपका एग्ज़ाम चलेगा। ये बात हो रही है टेन प्लस टू की, क्योंकि higher secondary ten plus two को ही बोला जाता है। उसके बाद बात करते हैं जेई की। <clears throat> Junior engineer JE civil mechanical electrical क्या पेपर वन 2019 की बात हो रही है। इसका जो एग्जामिनेशन को लेके एसएससी ने जो क्लियर तौर पे कहा है कि एक नौ, एक नौ से चार नौ, एक नौ से यानी एक सितंबर से चार सितंबर के बीच ये तीन चार दिन में जो है SSC JE, SSC JE junior engineer का जो है एग्ज़ाम ये कंडक्ट करा लेंगे। फिर उसके बाद बात करते हैं, इन्होंने दे रखा है selection post, selection post examination 2020 and eighth selection post वाला जो एग्जामिनेशन होता है एट्थ का, वो, वो इन्होंने क्लियर तौर पे कह दिया है कि हम जो हैं उसको सात नौ, सात नौ दो हज़ार बीस से नौ नौ, यानी ये तीन दिन एग्ज़ाम चलेगा, सात आठ और नौ, ये तीन दिन एग्ज़ाम चलने वाला है, ये एस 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 सी का के तौर पे ये कहना है। फिर उसके बाद करते हैं stenographer C and T examination 2019 fourth की बात करते हैं examination stenographer C and D की बात करते हैं। तो ये जो है मतलब एसएससी का शेड्यूल जो है बिल्कुल पैक है बिल्कुल। अब ये देखिए चार तारीख को ये ख़त्म होएगा जूनियर इंजीनियर का, तो सात तारीख को ये एट्थ वाला ले लेंगे। फिर एक दिन का गैप मिल रहा है इनको स्टेनोग्राफर के लिए, फिर फिर से एग्जामिनेशन का करवा लेंगे, क्योंकि एसएससी को जो है बहुत जल्दी कंडक्ट करा रहा है। स्टेनोग्राफर की बात करें तो दस नौ, दस सितंबर से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होएगा और बारह यानी ये भी एग्ज़ाम जो है आपका तीन दिन जो है चलने वाला है। अब उसके बाद जो है एसएससी ने उसके बाद जो है सब इंस्पेक्टर जो एसआई की होती है ना उसकी वैकेंसी होती है, सब सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस का एग्जामिनेशन 2020 की जो इनकी एग्ज़ाम डेट है वो एग्ज़ाम डेट रखी गई है 29/9, यानी उनतीस सितंबर, उनतीस सितंबर से 5 तारीख तक, 29 से 1, फिर उसके बाद जो है 5/10/2020 को जो है इन्होंने एग्जामिनेशन रखा गया है। मैं एक और बार बता देता हूँ, 29 से 1 तारीख तक 3 दिन ये चलेगा और एक आपका जो चलेगा 5/10/2020 तक चलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, <clears throat> अब बात करते हैं सिक्स्थ की। Junior Hindi translation, junior Hindi का जो ट्रांसलेशन है उसका पेपर वन की बात करते हैं तो ये सिर्फ एक ही दिन चलेगा, ये चलेगा सिर्फ आपको छः दस दो हज़ार बीस, छः दस दो हज़ार बीस। अब बात करते हैं सी जी एल की, जो बच्चे जो हैं काफ़ी टाइम से जो इस बच्चे की बच्चा जो है सी जी एल की जो है काफ़ी अच्छे लेवल का एग्ज़ाम होता है, ग्रेजुएशन लेवल का एग्ज़ाम होता है और अच्छे से तैयारी करता है, क्योंकि टायर वन जो है इनका हो चुका था, मार्च में हो गया था टायर वन। अब टायर टू की बात करें तो इसमें जो है कोई चेंजेस नहीं है किए गए हैं, जो इन्होंने डेट रखी गई थी एसएससी ने उसी डेट पे जो है ये कंडक्ट कराए जाएँगे। बात करते हैं ये एग्ज़ाम कब होएगा। ये एग्ज़ाम जो होएगा ये चौदह, चौदह दस दो हज़ार बीस से सत्रह दस जो दो हज़ार बीस यानी अक्टूबर के महीने में जो है ये एग्ज़ाम लास्ट एग्ज़ाम जो होएगा एसएससी का वो जो है ये कंडक्ट कराएँगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो एसएससी के नोटिस ने जो है मैंने आपको सारा शेड्यूल बता दिया है। टेन प्लस टू का सत्रह तारीख, सत्रह आठ से शुरू होगा, जेई का एक नौ से, सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन का सत्रह नौ से, स्टेनोग्राफर सी एन डी का दस नौ से, सब इंस्पेक्टर का उनतीस नौ से, और जूनियर ट्रांजैक्शन का होगा छः दस से, और last, last exam C G L का जो होगा चौदह दस दो हज़ार बीस से सत्रह दस दो हज़ार बीस तक। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने सारा आपको एसएससी का एग्जामिनेशन बता दिया है। एसएससी ने ये एग्ज़ाम नोटिस निकाल के बता दिया था कि बच्चे जो तैयारी करना छोड़ दिए थे और बच्चे ये कह रहे थे कि इसका तो एग्ज़ाम होने होएगा ही नहीं, तैयारी करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो वो जो है प्रूफ आपके सामने आ गया है। जैसी लॉकडाउन में थोड़ी ढील हो रही है तो वैसी जो है विभाग जितने भी गवर्नमेंट विभाग हैं तो वो सारा जो है अपना शेड्यूल बिल्कुल कर रहे हैं कि उनको एग्ज़ाम कब कराना है कब नहीं कराना है। अब ज, ज, सारे कोई एसएससी का एग्ज़ाम नहीं, सारे एग्ज़ाम अब टेंथ ट्वेल्थ का जो सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम थे उन्होंने भी अपनी डेट क्लियर कर दिया, क्योंकि सब कुछ जो है डेट जो है क्लियर होती जा रही है। बच्चा आप अगर तैयारी छोड़ छोड़ चुके थे तो मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप जो है अपनी तैयारी जो है स्टार्ट कर दीजिए, अगर आप तैयारी छोड़ चुके थे। और अब जो है आपको बिल्कुल पता चल गया है, क्योंकि एसएससी का एसएससी जो है अपनी डेट के अनुसार ही चलता है, आप अपनी डेट के अनुसार ही चलता है। और एडमिट कार्ड की जानकारी जो है आपको सबसे पहले हमारे चैनल शिक्षा न्यूज़ पे मिल जाएगी। तो आप हमारे चैनल को जो है ना सब्सक्राइब करके रखें। और आपको एसएससी से रिलेटेड जो कुछ भी डाउट हो या किसी भी एग्ज़ाम से आपका डाउट हो, कुछ भी आपको समझ में ना आए तो आप जो है ना मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता दें, मैं आपको एक और वीडियो बना के या आपको कमेंट कमेंट करके मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे करना है कैसे नहीं करना। ये सारा मैंने शेड्यूल बता दिया है एसएससी का। अब आपको जो है कोई भी डाउट नहीं रहेगा एसएससी के रिगार्डिंग। कोई भी छोटा सा भी डाउट रहता है तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता देना, मैं जो है आपको बिल्कुल जवाब देने की कोशिश करूँगा। क्योंकि सबसे काफ़ी बच्चे जो हैं, सबसे ज़्यादा ही बच्चे जो हैं एसएससी रेलवे की तैयारी जो है, अधिकतर बच्चा जो है एसएससी रेलवे की तैयारी करता है। तो मैंने जो है आपको बिल्कुल कंप्लीट जानकारी बता दी है। आपका भाई बहन, कोई भी दोस्त, फ्रेंड, रिश्तेदार कोई भी अगर तैयारी करता है एसएससी की, तो आप जो है उनको ये नोटिस फॉरवर्ड करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि बच्चा आपका तो भला हो, साथ ही उन बच्चों का भी भला हो। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, गांव के बच्चे होते हैं, या उनको पता नहीं चल पाती, जानकारी पता ही नहीं चल पाती। इस टाइम तो वैसे भी लॉकडाउन है तो उनको कुछ पता नहीं चल पाता, क्योंकि बाहर वो निकल निकल नहीं रहे होंगे अभी इस टाइम लॉकडाउन के चक्कर में, या निकल भी रहे होंगे तो उतना सोर्सेस नहीं हो पाता है। तो आप जो है हर एक बच्चे पे पहुँचाइए, जिनको नहीं जानकारी उन पे पहुँचाइए, ताकि इस वीडियो के माध्यम से जो है और भी बच्चों को जो है जानकारी मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, बस हाँ, शिक्षा न्यूज़ का यही उद्देश्य है आपसे कि जानकारी जो है सबको पहुंचाना है, सबको पहुंचाना है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फिर एंड करते हैं। और जो साथी हमारे नए साथी हैं वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ जो है आपको देखने को मिलती है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पे बताना, और फ्रेंड्स लाइक और सब्सक्राइब करें बगैर मत जाना। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।